हलो बच्चों मैं शोबित कुमार चोधरी फिर से आपका वैलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल अकाउंट्स अवेली पर उमीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे मज़े में होगे आज हम स्टाट करने जा रहे हैं इंकम टेक्स के बारे में और आज हम इंकम टेक्स का फ़र्स चैप्टर पढ़ेंगे जिसका हमारा ओर्येंटेशन बीकॉम परपज के लिए होगा Generally become secondary care examination होने वाले हैं उसमें क्या क्या important आएंगे आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं तो आज chapter first के important questions का discussion मैं आपके साथ करूँगा जो chapter first में आने वाल important question है उनके बारे में आपको बताने वाला हूँ तो आज कही video बड़ा मज़िदार होने वाला है आपको लाज तक देखना है साथ में वीडियो को आप सेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ भी अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उन तक भी ये इनफोर्मेशन पहुंच जाए दोस्तों सबसे इंपोर्टेट बात ये है मैं बार बार आपसे बोल रहा हूँ प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक किया करें उस पर कमेंट किया करें जितने जादा से जादा लाइक कमेंट आप करेंगे जितने जादा से जादा सब्सक्राइ इसमें आपका ही फायदा है जो कुछ कराएंगे आप बात में देखेंगे कि maximum coverage आपको examination का आपके कराया गया है तो हमारे experience का फायदा उठा ही और अपने paper में जो जो आएगा वो paper से पहले ही एक तरीके से आप conceptually strong हो जाएंगे तो जरूर इस चीज को करें तो income tax के chapter 1 के बारे हैं हमें जो पढ़ना है that is our subject name is income tax income tax का जो act है वो 1961 है तो हम income tax के बारे में पढ़ रहे हैं income tax act 1961 के बारे में जर्नली बेसिक चीज यह है कि tax होता क्या है tax एक compulsory payment है जो government को की जाती है और government उस पैसे का पैसा उस पैसे का जो खर्चा करती है वो आपके उपर करती है आपकी development के लिए करती है basic structure बनाने के लिए करती है road के लिए करती है आपका building के लिए parks के लिए यानि कि सारी की सारी च कमाई है जो आपसे उनकी जेब में जाता है हम लोग tax pay करते हैं वही tax tex government के पास एकटा हो जाता है और उसी tax एक government गुजारा करती है तो basically main चीज यह हो गई कि tax क्या है एक compulsory payment है जो government को की जाती है तो यह एक मेरे बच्चो यह एक compulsory payment है compulsory payment है गोवर्मेंट को वो compulsory payment जो हम government को करते हैं और बेटा जो tax होता है generally दो तरीके का होता है एक होता है हमारा direct tax और एक होता है हमारा indirect tax यानि कि दो तरीके के taxes के बारे में हम पढ़ते हैं एक tax को हम direct tax बोलते हैं और एक tax को हम indirect tax बोलते हैं generally यहां word लिखा हुआ है income tax तो अभी हम income tax पर नहीं पहुँच रहे हैं, अभी हम केवल tax पर पहुँच रहे हैं तो tax is a compulsory payment to government, tax can be defined into two categories, direct tax और indirect tax अब यह जो direct tax है, वो direct tax उसको हम क्यों बोलते हैं और जो दूसरा हमारा indirect tax है, उसको हम indirect tax क्यों बोलते हैं direct tax का मतलब यह होता है बेटा, कि यह tax का burden जिस आदमी के ऊपर है यही उसको, यही उसको government को जमा करता है यह दो बाते हम अपने दिमाग में रखेंगे यानि कि tax का burden जिस आदमी के ऊपर है, उसी आदमी को वो tax government के पास जमा करना है चाहे वो खुद कर दे, चाहे वो अपने बिहाँ पे किसी पे करवा दे, लेकिन माना उसी के द्वारा ही जाएगा means, यानि कि वो tax, tax अगर इस तरीके का हैगा, tax का character sticks कुछ इस तरीके का नजर आता है कि जिस आदमी के ऊपर burden पड़ता है, वही आदमी उस tax को government के पास deposit करता है मतलब मान लेते हैं, tax का burden A के ऊपर है और A ही government के पास जमा करता है या Mr. A ही इसको government के पास जमा कराते हैं तो ऐसे tax को हम direct tax बोलते हैं फिर बात आती है indirect tax की, कि indirect tax क्या होता है indirect tax एक ऐसा tax है, बेटा जिसका burden तो किसी एक person के ऊपर जाता है लेकिन जो government के पास उसको deposit किया जाता है, वो किसी Mr. B के दवारा किया जाता है मतलब कि burden किसी एक आदमी पर है, levied किसी एक आदमी पर हुआ है और government के पास उसको deposit किसी तूसरे आदमी ने किया है तो ऐसे tax को हम indirect tax बोलते हैं दो तरीके के tax हो गए, एक tax हो गया direct tax और एक tax हो गया indirect tax ठीक है बच्चो, तो direct tax का मतलब burden जिस आदमी के ऊपर है, levied जिसके ऊपर हुआ है वही उसको government के पास जमा करता है indirect tax का मतलब कि burden जिसके ऊपर आया है, levied जिसके ऊपर हुआ है उसके अलावा कोई दूसरा आदमी उसको government के पास जमा करता है जर्नली आप इसके basic structure को समझी ऐसा क्यों किया गया है indirect tax को बनाने का जो जरिया है वो इसलिए था कि थोड़ा सा एक control मिल जाए government को जैसे for an example मैं बात करने लगूं कि एक sales tax हुआ करता था, sale tax जो अब delete हो गया है ऐसे ही एक wet हुआ करता था, value added tax जो अब delete हो गया पर example के लिए हम उसको use कर लेते हैं कि जैसे wet एक tax था तो wet होता क्या था कि कि किसी आदमी ने कोई सामान खरीदा तो वो सामान खरीदते time जो उसको purchase price बताया जाता था उस सामान में वो tax का price भी जुड़ा हुआ होता था तो इसका मतलब अगर Mr. A कोई purchaser है उन्होंने कुछ सामान खरीदा है तो Mr. A ने उस सामान का जो price दिया है वो plus tax दिया है लेकिन वो पैसा किसके पास इकटा हुआ वो पैसा माल लेते हैं Mr. B जो एक दुकंदार है उनके पास इकटा हुआ है तो जो tax जमा करना है Mr. A जो एक customer है उनको जमा नहीं करना है Mr. B जो दुकंदार है वो tax इसको जमा करें अब सोचिए इसी तरीके से उस दुकानवाले के पास सुबह से साम तक कितने सारे लोग आते होंगे अगर उसने 10,000 लोगों से डील किया और 10,000 लोगों ने उससे समान खरीदा तो 10,000 लोगों का वो tax एकेला ही जमा कर सकता है तो इस तरीके के tax को बनाने का जो कारण है वो य यह है कि जादा से जादा एक ही आदमी के हाथ में point of control आ जाए और जल्दी से जल्दी government के बद जादा से जादा tax पहुंच जाए indirect tax में ऐसे tax होते हैं जैसे कि हमारा income का tax हो गया अगर मैं बात करूँ example की तो जो direct tax है उसमें हमारा मेरे बच्चे आता है income tax और जो indirect tax है उसमें बेटा indirect tax में आया करते हैं service tax आपको indirect tax में आता है excise आता है custom आता है यह सारे example indirect tax के हैं तो paper में पूछ सकता है कि direct और indirect tax में क्या difference है तो कोई चार difference आप सर्च कर लेंगे जैसे मैंने आपको बताया है burden एक आदमी के उपर होता है जमा भी वही आदमी करता है direct tax हो गया burden एक के उपर है deposit government के पास दूसरा करता है indirect tax हो गया फिर हम example लिख देंगे कि income tax is the example of the direct tax ऐसे ही उसके बाद हम लिख देंगे service tax exercise और custom duty is the example of indirect tax ठीक है तो इस तरीके से हम इनकी हम difference बना सकते हैं दो difference आप खुछ सर्च करेंगे क्योंकि कुछ homework आपके पास भी रहना चाहिए और comment करके मुझे बताएंगे कि आपने दो difference कौन से ढूंडे है तो पहला difference तो यही हो गया कि direct और indirect tax station में जो differences होते हैं वो आप मुझे comment करके बताएंगे जरूर comment कीजेगा अब मैं chapter first में बात करने वाला हूँ और important topic की हम पढ़ रहे है income tax तो income tax होता क्या है अभी तक हमने नहीं बताया income tax क्या होता है तो income बेटा क्या होती है आप जानते हैं किसी एक आदमी ने जो कमाया है किसी एक आदमी की income और उसके उपर दी जाने वाली government की compulsory payment जिसको हम बोलते है tax means जब कोई आदमी अपनी income पर government को पैसे tax submit करता है amount submit करता है तो उसको income tax कहते है income tax एक direct tax है तो यह भी लिख सकते है income tax is a direct tax which is levied on a person and deposited by the such person on his या her income तो इस तरीके से हम income tax की definition दे सकते हैं अब income tax के अंदर में हमें पढ़ना होता है person क्योंकि जो tax जमा करता है वो एक person जमा करता है तो income tax के हिसाब से किन-किन आदमियों को person माना गया है जो tax जमा करें बी केरफुल ढंग से पढ़ेंगे income tax के अंदर section 231 में लिखा हुआ है कि person क्या होता है तो person जर्नली वो आदमी होता है जो income पर tax जमा करता है उसको person बोलते हैं लेकिन इस person में क्या क्या include होता है income tax के हिसाब से इसलिए ढंग से देखेंगे important है पेपर में पूछ लेता है कि बताओ person किसको बोलते हैं तो person कौन होता है person में include होता है एक individual एक एकला आदमी a Hindu undivided family एक हमारा old structure होता है उसको भी person के अंदर include किया गया है जिसको हम सोट में HUF बोलते हैं जिसमें एक newly born baby को भी हम किसका member मानते हैं firm का member मानते हैं उस business का member मानते हैं company company को भी एक firm person माना जाएगा एक firm को भी एक person माना जाएगा इसके अलावा association of person, body of individual whether incorporated or not, a local authority, artificial judicial person not falling with any preceding categories, example University of Delhi यानि कोई भी ऐसा आदमी जो पैसे कमाता है वो अपनी income पर tax जमा करेगा उसको person बोलेंगे उस person में कोई HUF हो सकता है, कोई individual हो सकता है, कोई company हो सकती है, association of person हो सकता है, कोई local authority हो सकती है और उपर जितनी भी बाते बताई गई हैं अगर अभी तक उन में से कोई cover नहीं हु के अंदर में लिख देगे, उसके बाद में बात आती है, assessing की assessing कौन होता है, बेटा, assessing वो आदमी होता है, assessing बी careful, word हो को समझेगा, अभी हमने पड़ा person, आदमी कौन होता है, जो income tax जमा करता है, अब हम पढ़ रहे हैं, assessing कौन होता है, बेटा, assessing वो आदमी है, assessing means a person, यानि की assessing उसको बोलेंगे, in person की तरफ हम उसको hint कर रहे हैं, यानि की assessing is a person who is liable to pay any tax, assessing वो आदमी है, वो person है, जो कोई tax को pay करने के लिए liable है, और अभी हमने क्या कहा, person में क्या हो सकता है, कोई H.U.F. हो सकता है, body of individual हो सकती है, कोई firm हो सकती है, कोई company हो सकती है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर एक line में हमारा पीचा चुट जाएगा, केवल person लिखने से, लेकिन person में उपर जितने भी नाम बताएं है, उन में से कुछ भी आ सकता है, ठीक है बच्चे, आगे बोल रहा है, कि assessing एक person है, जो कोई भी tax pay करने के लिए liable है, और आगे भी बोलता है, कि tax ही नहीं, be careful, who is liable to pay any other sum of money under this act, tax के अलावा अगर और कोई sum of money उसको pay करना है, तो वो आदमी जो pay करेगा, उसको भी assessi माना जाएगा, for an example, आपने time पे tax जमा नहीं किया, तो आपको कोई interest पे करना पड़ रहा है, आपके ओपर कोई penalty लगाई गई है, तो वो उसको भी assessi माना जाता ह आगे बोल रहा है, in respect of whom by any proceeding under this act has been taken for the assessment of his income, यानि कोई भी proceeding कोई भी कारेवाई उसके उपर की गई है, जो उसकी income के assessment से related है, वो सारी चीज़ यहां पर cover की जाएंगी, ठीक है, आप मैं read कर देता हूँ, आप इतना लिखेंगे, वो काफी होगा, लेकिन जादा से जादा ल for the amount or refund due to him to the such person or refund भी यहां consider किये जाते हैं, who is deemed to be an assessi under any provision of this act, साथ में एक word और बोल रहा है, भी केरफूल, इस word का meaning है, deemed assessi, यहां पर लिख लेंगे हम, इस word का meaning है, deemed assessi, यानि कि assessi के अंदर एक word और cover होता है, जिसको हम बोलते है, deemed assessi, assessi में deemed assessi भी include होता है, deemed assessi हम उस situation में बोलते हैं, for an example, जैसे मेरे father को tax जमा करना था, उनकी death हो जाती है, उनकी death होने के बाद, अब उनकी property का मालिक मैं हूँ, तो बेटा, in that case, हलाकि income उन्होंने कमाई है, बट उनकी income का मालिक, क्योंकि मैं हूँ, उनका उत्राधिकारी मैं हूँ, तो इसलिए मै deemed assessi बन जाओंगा और मुझे उस income tax देना पड़ेगा, तो उसको deemed assessi भी है include होते हैं, ठीक है, assessi वो आदमी जिसकी income tax दिया जाता है, उसको assessi बोला जाता है, उस आदमी में कोई H.U.F. हो सकता है, body of individual हो सकता है, firm हो सकती है, company हो सकती है, Hindu undivided family हो सकती है, ठीक है, who is deemed to be an assessi in default under any provision of this act, और या कोई भी ऐसा assessi जिसको default assessi माना गया है, किसी भी act के अंदर में उसको भी है consider assessi की तरह किया जाएगा, section 27 में ये बाते लिखी होई है, आगे बढ़ते हैं, एक और सबसे important question यहां का, आज जो मैं cover करा रहा हूँ, सारे सारे sort आपके लिए, जो sort एक तरीके से question है, जो 4-4 number के question आते हैं, वो cover करा रहा हूँ, अब इसमें हम पढ़ने वाले previous year, previous year क्या होता है, इसको हम बच्चे एक example से समझेंगे, example में इस तरीके से, आप ये समझीए, मैंने अपना business 1 April 2020 को start किया, be careful, मैंने अपना business 1 April 2020 को start किया, और जो मेरा business खतम होता है, 31 मार्स 2021 को start किया, ठीक है मेरे बच्चो, अब हुआ क्या, ये जो मैंने किया है, इस bracket को हम बोलते हैं, 12 महीने का 1 financial year, क्योंकि calendar year 1 April से चलता है, जो tax के अंदर categorize नहीं होता है, valuable नहीं होता है, हमें tax के हिसाब से लेकर जो चलना पड़ता है, tax के हिसाब से हमें लेकर चलना पड़त है, तो 1 April 2020 को मान लेते हैं, मैंने अपना काम करना, अपना business start किया, और 31 माद 2021 को अपना business, मेरा वो वाला साल मेरा खतम हो जाता है, अब मैंने पूरे साल business किया है, मैंने क्या कमाई होगी income, तो मुझे इस साल की income पर क्या देना पड़ेगा, tax देना पड़ेगा, थोड़ा स धंग से समझेंगे, तो बेटा हुआ क्या है, कि 31 माद 2021 जो मेरी साल का last है, मेरे साल का last है, जो मैंने income 1 April 2020 से कमाई है, 31 दिन 2021 साल का last हो जाता है, उस साल का last दिन है, उस दिन मैं last दिन earning कर रहा हूँ, तो हुआ क्या मैंने 10 बज़े तक अपनी दुकान पे रहा और अच्छ एक चार 2021 से स्टार्ट हो गया नया साल, लेकिन जो पिछले साल मैंने income कमाई थी, अभी तक मुझे उस पे tax देने का time कहां मिला है, अभी तक तो मैंने अपनी पूरी income compute भी नहीं करी है, पूरे साल काम किया है, अब बैटके मैं अपनी income compute करूँगा, तो जो मैं income compute करूँग वो मैं मेरी income start होगी, एक अपरेल 2020 से लेके 31 दिन 2021 तक जो मैंने income कमाई है, उसका computation जो start होगा, वो 2021 से मैं करूँगा, और government मुझे 4-5 महीने का time देगी, कि आप अराम से बैटके हमें कोई गलती नहों compute करके देदे, तो इस तरीके से पिछले साल की income पर tax देते देते, assessment करत करते करते, उसकी calculation करते करते, अगला साल आ जाता है, next year आ जाता है, इसलिए word यहाँ पर यूज हुआ है previous year, यानि कि ये वाला साल मेरा कौन सा हो गया, previous year और मैं इस पर tax कहां निकाल रहा हूँ, बैटके अगले साल जो 14-2020 से start होता है, उसको हम current year बोल देते, क्योंकि उस सा मुझे दो काम करने है, पिछले साल की income पर बैटके tax भी निकालना है और अपना current year में income भी कमानी है, सामान भी बेचना है, ठीक है, तो हुआ ये, मैं पिछले साल की income पर बैटकर next year में जाके tax देता हूँ, क्योंकि पूरे साल तो मैं कमाई में ही लगा रहता हूँ, तो इस procedure को हम क्या बोलते हैं, कि जिस साल मैंने कमाई की है, उस साल को हम previous year बोलते हैं, यह हम ऐसे कह सकते हैं, कि हम current financial year में जिस year की income का हम computation करते हैं, उस year को previous year बोलते हैं, तो ये simple सी बाते हमने यहां लिखी हुई हैं, कि previous year क्या है, It is defined separately under the section 3 of the income tax act, previous year means the financial year, immediately preceding the assessment year, यानि कि assessment से just पीछे वाला year जो होता है, वो हमारा previous year होता है, जो मैं आपको अभी समझा रहा था, क्योंकि साल खतम हो गया, उस साल तक कमाई की अगले साल आया, Government ने का भी पिछले साल का हिसाब मैंने का साब दे देंगे, हम इस साल आपको पिछले साल की income का हिसाब दे देंगे, तो उसी हिसाब से, उसी context में इसको previous year बोला गया, और यहां पर definition लिखी हुई है, आप इसको एक बार पढ़ लोगे, ऐसे ही बात करते हैं assessment year की, तो यहीं से इसको link करें, यहीं से इसको link करें, हमने एक अपरेल 2020 से लेके, 31,3,2,021 तक बैटके income कमाई, जिसको previous year इसलिए बोल दिया गया, क्योंकि इसकी income per tax, क्योंकि इसकी income per tax, जो हम calculate करेंगे, वो हम करेंगे, 1,4,2,021 वाले year में, और यह हमारा हो जाता है next year या assessment year, तो कहने का मतलब क्या है, sir, ultra relate कर दो, अभी हमने क्या बोला था, कि assessment year में, जिस year की income का tax compute करते हैं, उस year को previous year बोलते हैं, या, ultra कर दो, क्या बोल देंगे, कि previous year की income का tax, previous year की income का tax, जिस year में, previous year की income का tax, जिस year में compute करते हैं, उस year को हम assessment year बोलते हैं, assessment year को आप current financial year की तरह भी देख सकते हो, उसको हम current financial year भी बोल सकते हैं, बात समझ में आरीए बच्चो, तो ऐसे link कर देंगे, पूरी definition, आप अराम से पढ़ सकते यहां पर लिखी हुई है, मैं आपको explanation दे रहा हूँ ताकि आपके mind में बाते आ जाएं, बाकि आप video को pose करके यहां से अपनी पूरी चीजे लिख सकते हैं, अब income क्या है, यानि कि कौन सी income आपकी income tax के दाइरे में आएंगी, simple सी यहां पर बात आई है कि हमारी income tax के दाइरे म कौन कौन सी income आएंगी, ऐसी कौन कौन सी income है जो income tax के दाइरे में रखी जाएंगी, यहां पर दुनिया भर की income लिखी हुई है, आप इस तरीके से ही पढ़ सकते हैं, या मैं आपको दिखाओ, आप मैं लिख के दे देता हूँ, आप ऐसे भी लिख सकते हो, कि income tax में जो income है वो five heads में divided हैं, आप ऐसे भी answer लिख सकते हो, कि income tax में जो income है वो five heads में divided हैं, पहले को हम बोलते हैं, income from salary, दूसरे को हम बोलते हैं, income from PGVP मतलब profit and gain from business and profession, तीसरे को हम बोलते हैं, income from house property, ठीक है, फिर हम चोथे को बोलते हैं, income from under chapter capital gain, और फिर हम बोलते हैं, income from other sources, ठीक है, other sources, ऊपर जो लिखा हुआ है, ऊपर जो यहाँ पर सारी बाते लिखी हुई है, वो इसी का निचोड लिखी हुई है, उन्होंने बढ़ा बढ़ा करके लिखा हुआ है, तो income क्या है, प्र पर tax देंगे, previous year में income पर tax देंगे, तो वो कौन-कौन से income होगी, तो वो income यहाँ पर लिखी हुई है, income from salary, income from PGVP, income from house property, income from capital gain, या income from other sources, सारी की सारी income यहाँ कवर हो जाती है, आप ये भी लिख दें, या इस तरीके से भी लिख सकते हैं, दोनों बाते एक ही है, उसके बार बार नहीं होती है, वो income जो कभी कभी हो जाती है, इनको non recurring income भी बोलते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, non recurring income, तो ऐसी कोई भी income जो regular nature की नहीं है, जो बार बार नहीं होती, कभी कभाग तुक्का पेली हो गई तो हो गई वरना नहीं होगी ऐसी income को हम non regular income बोलते हैं, यहा क्या होता है, winning from lottery, crossword, puzzles, card game and other कोई भी game, यानि कि एक तरीके से speculative nature की जो income होती है, speculative बोलते हैं, सटे बाजी को, तो यानि कि income from speculative business को हम यह consider करते हैं, ठीक है, जो winning from lottery हो, crossword हो, puzzle हो, cards हो, game हो, सटे बाजी की income आप कह सकते हैं, जैसे price awarded for coin collected, जैसे मैं यह भी कह सकता हूँ, आप ऐसे कर देना, income from आप अभी लिखें, देवियो और सजनो, kbc, कौन बनेगा करोड़ पती से जो income है, वो आपकी regular income, हलाकि आप उस पर tax देंगे, बट वो आपकी regular income नहीं है, वो casual income है, तो हम ऐसे भी कह सकते हैं, income को दो पार्ट में बाट सकते हैं, regular income और casual income, tax हमें दोनों income पर देना होता है, चाहे हमारी casual income हो, चाहे हमारी casual income ना हो, हमें tax दोनों पर देना पड़ता है, आगे हम बात करते हैं, tax planning के tax planning का क्या मतलब होता है, tax planning एक word है कि आपकी जो, आपने जो जो करते हैं उनको हम tax professionals बोलते हैं tax planning जो करते हैं उनको हम tax professional बोलते हैं जर्नली जो CA होते हैं वो इस category में आते हैं तो जो tax planning की जाती है tax planning में हम low के दाइरे में रहके आपको ज़्यादा से ज़्यादा deduction और exemptions का benefit प्रोवाइड किया जाता जर्ने वाली deduction, exemption, allowance और rebate में जो भी आपको relief दिये गए हैं उनको use करके आपकी tax liability को हम reduce करते हैं उसको tax planning बोलते हैं सारा ध्यान रखने वाली बात ये है tax planning जो है tax liability को घटाना गलत नहीं है क्योंकि ये एक legal है ये low के हिसाब से low ने हमें low ने हमें कह रखा है कि आप tax plan कर सकते हो हमें provisions दे रखे हैं तो हम low के दाएरे में रहकर low के हिसाब से जब अपने tax की liability को minimize करते हैं कम करते हैं deduction और exemptions की साहता से तो उसको tax planning बोला जाता है ये गलत नहीं है ये legal है अच्छी मानी जाती है tax avoidance टेक्स avoidance का मतलब होता है कि आपने कोई income कमाई है उस पे tax लगा है आप उस tax को जमान नहीं कर रहे हैं उसको tax avoidance कहा जाता है और ये एक ethical legal manner में नहीं देखा जाता है मेरे वर्डो पे जाना मैंने कहा tax avoidance को ethical legal वे में नहीं दे जखा जाता है मतलब जो tax avoidance है वो बेटा legal ही है legal क्यों बोल रहे हैं tax planning को भी legal बोल रहे हो tax avoidance को भी legal बोल रहे हो बेटा जो tax avoidance है उसको legal इसलिए बोल रहे है कि जब हम low बनाते हैं तो low की कमी का फायदा लेकर ठीक है? low की कमी का फायदा लेकर जब हम अपनी tax liability को reduce करते हैं tax liability को reduce करते हैं तो ऐसे को हम बोलते हैं tax avoidance तो government कहती है आपको अच्छ आप एक अच्छे भारतिय है हमें tax ऐसे नहीं बचाना चीए कि low में कोई कमी है तो low falls का फाइदा लेकर हम low बचाएं तो ethically यह अच्छा नहीं माना जाता है कि आप इमानदार हैं आप फलाने हैं आपका moral जगाया जाएगा तो आपसे उमीद की जाती है कि आप ethical काम करें यानि कि जो society के welfare के लिए अच्छा हो जो government ने tax low बनाया उस low में कुछ कमी रह गई आपने उस कमी को पकड़ लिया और उसका फायदा उठा कर आपने tax बचा लिया तो पकड़ तो कोई सकता नहीं क्योंकि low में ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं है आपने बच गए आपने देख लिया low की कमी का फायदा उठाया है तो ऐसे में है तो legally लेकिन government आपको दुआ ही देती है ये गलत है आप में ऐसा नहीं करना चीए फलाना नहीं करना चीए तो जर्नलीस को एक वर्ड में हम बोलेंगे कि जो low में कमी रह जाती है उन low falls का यूज करके जब हम tax liability को कम कर लेते हैं तो उसको tax avoidance बोलते हैं तो government के हिसाब से tax avoidance अच्छी नहीं है otherwise ये legal ही है ethical way में अच्छा नहीं कहते हैं वर्ना तो ये legal ही है आपको कोई punishable नहीं करेगा अगर आप ऐसा करते हैं लेकिन हाँ जब समाज में बैठने की बात आएगी government जब certificate बाटती है कि ये honest taxpayer है तो ऐसे लोगों में साइद आपको जगा ना मिले वहाँ पे ऐसे लोगों को जब अगा मिलती है कि पता है लोगों में कम ही है पर उसके बाद भी वो tax दे देते हैं तो tax avoidance भी कोई गलत चीज नहीं है ethical नहीं है बस इतना कह सकते हैं ये तो सीधा सीधा चोरी है tax में चोरी करना और ये मेरे बेटा illegal है यहां तो आज फटे चक लेंदे अगर आपने ऐसा किया तो government बहुत फटे मारेगी आपको फटे चकाएगी फटे चकाएगी मतलब आप पे penalty लगेगी इंपर्जमेंट हो सकती है आपको jail हो सकती है तो अगर आप ऐसा करेंगे तो ऐसा ना करें कहने का मतलब हम tax evasion को ऐसे दे सकते हैं कि हमारी कोई income थी जो income tax के दाइरे में taxable थी और हमने उस income पर tax नहीं दिया taxable थी tax के दाइरे में आ रही थी और हमने उस income पर tax नहीं दिया हमने उसको छुपा लिया तो that is tax evasion tax evasion बिलकुल भी अच्छा नहीं माना जाता है यहां तो आपको सजा भी हो सकती है तो थोड़ा सा ध्यान से अब इसी तरीके से वर्ड आता है tax management tax management क्या है पढ़ लेना कोई इतना खास है नहीं मेरे हिसाब से तो जो लिखा हुआ है एक बार read कर लेना आगे हम बात करेंगे आगे हम बात करेंगे basic principle of income tax तो यह भी बस आपकी knowledge के लिए लिख दिया है एक बार इसको भी आप read out कर लेंगे एक इसको भी एक बार आप read out कर लेंगे फिर last में आता है computation of total income की हम total income का computation कैसे करते हैं तो बेटा अभी जो मैंने आपको पीछे 5 head लिखवाए थे जब हम उन 5 head की income को यानि की अगर मैं ऐसे बात करूँ तो अगर मैं ऐसे बात करूँ sum of 5 heads income जब हम 5 head की income का total कर देते हैं तो हम उसको बोलते हैं gross income क्या बोलते हैं और जब हम वहाँ से minus कर देते हैं deductions जो आपको छूट मिली हुई हैं तो आपकी आजाती है एक तरीके से NI यानि की net income तो यही difference है हमारा यानि computation of total income में दो income आती हैं एक को हम बोलते हैं gross income दूसरी को हम बोलते हैं net income पांचो head की income का जो sum होता है उसको हम gross income बोलते हैं और net income में gross income में हम जो deduction हमें मिली है chapter 6 A की है या कोई और deduction है जब हम उनको minus कर देते हैं तो हमारी net income आ जाती है तो यह था हमारा आज का important concept कम से कम एक question यहां से paper में guarantee से आएगा मैं लिखके दे रहा हूं 100% और आप से फिर बोल रहा हूं बार-बार सारे जितने भी concept बताएं इनको धंग से कर लें और बेटा लाइक जरूर करें वीडियो को कमेंट जरूर किया करें जब तक के लिए धन्यवाद घर रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें